हेलो दोस्तों, आज हम यहाँ पर बात करने वाले हैं Atishay Ltd. ये एक कंपनी है जिसका शेयर लगभग अड़तालीस रुपए के आसपास है। बता क्यों रहा हूँ ये शेयर्स को मैं आपको, वो सब चीज़ों को हम आगे डिस्कस करेंगे ही, ओके, उसके लिए आपको टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। तो वीडियो में आगे बढ़ेंगे, बट उससे पहले सबसे पहले आप सभी को नवरात्रि की शुभकामनाएँ, ओके, आ, कि सब अच्छे से नवरात्रि बनाएं। आगे चलते हैं और हम यहाँ सबसे पहले आपसे रिक्वेस्ट करता हूँ कि चैनल को सब्सक्राइब, बेल आइकन को हिट, ऑल की नोटिफिकेशन को ऑन करिएगा। बाइंग सेलिंग की रिकमेंडेशन है नहीं, अपने फाइनेंशियल एडवाइजर खुद की स्टडी करना, चीज़ों को सीखना है। सीखने का तरीका क्या है, पहले तो वीडियोस, बट वीडियोस में बारीकियां नहीं बताई जाती कि क्यों, क्या, कैसे, किस लिए का जवाब यहाँ पर मोस्टली नहीं दिया जाता। वो जवाब आपको अगर चाहिए तो ओके, और तो यहाँ पर double eight six zero five four zero five zero one, eight one six nine two six one zero three seven ये हमारे नंबर है। व्हाट्सअप कॉल मैसेज पे हम अवेलेबल है, आप जब भी चाहो हमें कांटेक्ट कर सकते हो twenty four by seven. Basics to advance technical research, fundamental कब लेना है, कब बेचना है, क्यों लेना है, क्यों बेचना है, कौन सा शेयर लेना है, कौन सा बेचना है, वो सब चीज़ यहाँ पर आइडिया लग जाएगा। थ्री मंथ्स की हैंड होल्डिंग है, strategy use in stock market है, ऑनलाइन नोट्स है और बीस हजार रुपये का कोर्स है, जहाँ पर सर्टिफिकेट नहीं दिया जाता, केवल सिखाया जाता है। और दूसरी जगह पर आपको डेढ़ दो लाख तीन लाख रुपए में केवल सर्टिफिकेट दिखाया जाता है, सिखाया नहीं जाता। तो यहाँ पर चीज़ों को अच्छे तरीके से बताया जाता है। WhatsApp group है, बारह सौ रुपये पर मंथ देके WhatsApp group में ज्वाइन हो सकते हो, ओके। एज वेल एज अगर किसी को साथ में काम करना है, पोर्टफोलियो बड़ा है, तीन लाख, चार लाख, पाँच लाख, पचास लाख, एक करोड़, तो यहाँ पर आप काम कर सकते हो, हमसे कांटेक्ट कर सकते हो, ओके। हम यहाँ पर बातें कर लेंगे, उसके अकॉर्डिंगली जो भी हमारे बीच में डिसाइड होगा हम यहाँ पर अच्छे से आगे से काम कर सकते हैं, ठीक है। आगे बढ़ते हैं और यहाँ पर हम देखते हैं Atishay Ltd की बात करें तो नाइनटीन एटी नाइन में ये कंपनी इनकॉर्पोरेट हुई थी। ये IT consultancy and service company है which provide customise software solution for business as well as यहाँ पर आप देखेंगे जो A L is in I T से रिलेटेड ये कंपनी है, data management as well as software smart solution, अलग अलग तरीके से ये कंपनी अलग अलग चीज़ों में ये कंपनी IT से रिलेटेड ही काम करती हुई नजर आती है। एक बार इनकी वेबसाइट पर विजिट कर लेंगे तो आपको एक पूरा का पूरा आइडिया आता हुआ दिखाई देगा। कंपनी की बात करूं तो सबसे पहले वार्न करना चाहूंगा, ठीक है, अच्छी चीजें बताने से पहले वार्न करना बहुत जरूरी है कि कंपनी केवल माइक्रो कैप है, तिरेपन करोड़ रुपीस का यहाँ पर मार्केट कैप है। जब मैं तिरेपन करोड़ रुपीस की बात कर रहा हूँ तो याद रखिएगा रिस्क नहीं, बहुत ज्यादा रिस्की ये स्टॉक है, ठीक है ना। तैंतीस का यहाँ पर बुक वैल्यू है और यहाँ पर शेयर चल रहा है अड़तालीस का। नाइन्टी, यहाँ पर आप देखोगे आर ओ सी आर ओ ई ठीक ठाक नहीं है, डेट फ्री शेयर है, कोई प्लेजिंग नहीं है, ये कुछ पॉजिटिव बात है, ठीक है। एज वेल एज 49.8 का यहाँ पर आज, यहाँ पर एक आध दिन पहले ही या कल ही लास्ट ट्रेडिंग सेशन में ही यहाँ पर क्या हुआ था, 52 वीक हाई इसने लगाया था। मैक्सिमम चार्ट पैटर्न देखोगे तो आपको पता चलेगी जब ये शेयर 2014 में आया था, पंद्रह रुपये पे आया था, पंद्रह रुपये से एक सौ पैंतालीस, डेढ़ सौ रुपये तक गया और उसके बाद एक अच्छी खासी गिरावट हुई है और शायद दिस इज द टाइम जहाँ से ये शेयर दोबारा डेढ़ सौ की तरफ यहाँ पर बढ़ता हुआ नजर आ सकता है। तो इस वजह से मैं आपको ये शेयर बताता हुआ नजर आ रहा हूँ। एक बार कंपनी में विजिट करते हैं तो इनके प्रोडक्ट देख सकते हैं। व्हीकल ट्रैकिंग सॉल्यूशन, ठीक है, जो व्हीकल्स को ट्रैक करता है ना वो, एज वेल एज बैंकिंग से रिलेटेड जितने भी यहाँ पर करस्पॉन्डेंस से रिलेटेड सर्विस ये देता हुआ नजर आता है। पीएसीएस सॉल्यूशन ये प्रोवाइड करता हुआ नजर आता है। तो जाके एक बार कंपनी के बारे में आप ज-, जाके एक बार देख सकते हो, आपको आइडिया लगता हुआ नजर आएगा कि छोटी कंपनी जरूर है बट आईटी से रिलेटेड है। इसके अलावा हम बात करते हैं कंपनी की, तो यहाँ पर आपको पता चलेगा कि कंपनी की सेल्स एज इट इज ही रही है, कोई ऐसा पिछले बारह क्वार्टर में कुछ उखाड़ा नहीं है कि यहाँ पर कंपनी ने कुछ अच्छा खासा कर लिया हो। इसके अलावा बात करें कंपनी की, तो कंपनी का प्रॉफिट भी ऐसा ही रहा है, नॉर्मल ही रहा है। और यहाँ पर मार्जिन भी देखोगे तो जहाँ पर लास्ट ईयर नेगेटिव मार्जिन थे, इस बार पॉजिटिव मार्जिन थे और शायद आने वाले टाइम में पॉजिटिव या फ्लैट मार्जिन रह सकते हैं। तो कमेंट नहीं किया जा सकता ऐसी छोटी कंपनी के बारे में कि यहाँ पर ये कंपनी कहाँ तक पहुँच सकती है। <coughs> क्या ये, ये कंपनी हजार करोड़ भी बन सकती है और ये कंपनी यहाँ पर दोबारा जीरो भी हो सकती है। तो यहाँ पर ऐसी कंपनी के बारे में कहा नहीं जा सकता, बट हाँ कुछ चीज़ें यहाँ पर दिखाई देती है, जैसे कि हम बात करें कंपनी नॉर्मल ही काम कर रही है, ठीक है। यहाँ पर प्रॉफिट की बात करें, हमेशा यहाँ पर आप देखोगे तो कंपनी यहाँ पर हमेशा पॉजिटिव ही रही है, एक आध बार को छोड़ के थोड़ा बहुत ही प्रॉफिट कमाया बट कमाया है। इसके अलावा सेल्स की बात करें तो ऐसा कुछ सेल्स खास रही नहीं है दस बारह साल में भी, दस बट पॉजिटिव ही हमेशा इनका नेट नेट प्रॉफिट रहा है, ये कुछ पॉजिटिव बात है। इसके अलावा कंपनी के पास रिजर्व्स अच्छे खासे हैं, पच्चीस करोड़ के रिजर्व्स है। बोरोइंग कम होती हुई नजर आ रही है, दो करोड़ के ढाई करोड़ के आसपास की बोरोइंग है। ओके, एज वेल एज यहाँ पर हम बात करें कंपनी के पास कैश भी पड़ा हुआ है। ओके, तो छोटी कंपनी से इतना अच्छे आ, की उम्मीद ज़्यादा है नहीं, बट इतना अच्छा है तो अच्छी बात है। प्रमोटर्स के पास 75% के शेयर एज इट इज़ पड़े हुए हैं, ये एक पॉजिटिव बात नजर आती है। पब्लिक के पास 25% के शेयर है और उसमें भी कुछ लोगों ने अच्छी खासी holding as a H N Is यहाँ पर लेकर के रख रखी है। मई 2022 में यहाँ पर प्रमोटर्स ने बाइंग किया था, ओके, और बाइंग सेलिंग यहाँ पर होती ही रहती है। अब बात करते हैं यहाँ पर, अब 2021 में भी देखो तो हेम सिक्योरिटीज ने, जयसीलान सिंगा रवेलू ने यहाँ पर अच्छी खासी क्वांटिटी यहाँ पर बाइंग करी है, ठीक है, इन दोनों लोगों ने। आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं इसके चार्ट की, चार्ट क्या कह रहा है, बट उससे पहले आपसे रिक्वेस्ट है, चैनल को सब्सक्राइब, बेल आइकन को हिट, ऑल के नोटिफिकेशन को ऑन करिएगा। बाइंग सेलिंग की रिकमेंडेशन हम देते नहीं है, अपने फाइनेंशियल एडवाइजर खुद की स्टडी करना है, चीज़ों को सीखना है और एजुकेशनल पर्पज से ही वीडियो बनाई जा रही है। नंबरों पे कांटेक्ट कर सकते हो, बेसिक्स टू एडवांस कोर्स है, कोर्स कर सकते हो, हमारे WhatsApp group में ज्वाइन हो सकते हो और अगर किसी को साथ में काम करना है तो यहाँ पर कॉन्टैक्ट कर सकते हैं, हम यहाँ पर साथ में भी काम करते हैं। आगे बढ़ते हैं तो यहाँ पर चार्ट की बात करें, इसने एक हाई बनाया 2017 में, उसके बाद गिरावट हुई गिरावट होने के बाद ये पूरा का पूरा कंसोलिडेशन। अब स्टेजेस की बात करूं, स्टेज टू, स्टेज थ्री और स्टेज फोर के बाद स्टेज वन का एक लंबा कंसोलिडेशन अगर हम बात करें तीन साल का हो चुका है। मुझे क्या नजर आता है? मुझे नजर आता है जैसे ये शेयर पचास को क्रॉस करेगा, सबसे पहले ये शेयर नजर आएगा कहाँ की तरफ, छियासठ की तरफ, और छियासठ को भी क्रॉस किया तो ये धीरे धीरे यहाँ पर बढ़ के अगर कंपनी ने अपने आप को दो चार क्वार्टर अच्छे से प्रेजेंट कर दिया तो ये शेयर डेढ़ सौ और आने वाले टाइम में दो सौ और तीन सौ रुपये तक भी मिल सकता है। तो ऐसे ही शेयर MULTIBAGGER बनते हैं, इस चीज़ को भी याद रखना, बट रिस्क भी साथ में है। अगर चीज़ें नहीं उसके अकॉर्डिंग चली तो याद रखिएगा चीज़ें नीचे आती हुई दिखाई देगी और शायद ये दोबारा छब्बीस रुपये पे आ जाए, आपके पचास साठ परसेंट के रिटर्न ऐसे ही चले जाए। बट यहाँ पर से अच्छा नजर आता है। अगर कोई यहाँ पर बाइंग करना चाहता है तो कम से कम यहाँ पर अच्छा खासा रिस्क लेना पड़ेगा। अच्छा खासे रिस्क की बात करूं, अगर कोई अभी फिलहाल भी बाई करता है तो यहाँ पर लगभग लगभग बारह से तेरह परसेंट के यहाँ पर रिस्क है। और नीचे की अगर बात करूं, अगर ये शेयर आपको दोबारा तैंतालीस के आसपास मिलता है तो एक दो रुपए का रिस्क लीजिएगा, पाँच पाँच छः परसेंट का रिस्क लीजिएगा। उसके बाद चीज़ें जैसे ही चलना शुरू होगी तो आपका जो टारगेट है वो टारगेट यहाँ पर अगर यहाँ से कैलकुलेट करूँ तो थर्टी वन, थर्टी परसेंट, और अगर ये शेयर यहाँ पर 43 के आसपास मिल जाता है फिफ्टी परसेंट के आपके टारगेट ये पक्के हैं। और ऐसे ही फिफ्टी परसेंट का निकलता है तो यहाँ पर तक ये शेयर आपको अच्छे खासे रिटर्न देता हुआ नजर आ सकता है। तो अभी भी बात करें तो दो सौ तीस परसेंट के रिटर्न ये, और अगर यहाँ से बात करें तो दो सौ परसेंट के रिटर्न यहाँ तक मिल सकते हैं, बट कंफर्म नहीं है। क्यों? क्योंकि कंपनी बड़ी छोटी है, ठीक है। कंपनी के बार बार यहाँ पर रिजल्ट देखने पड़ेंगे, देखना पड़ेगा कंपनी यहाँ पर किस तरीके से बिहेव कर रही है, उसके अकॉर्डिंग ही आगे की दिशा और दशा यहाँ पर देख सकते हैं। बाइंग सेलिंग की रिकमेंडेशन नहीं है। वीडियो अच्छी लगे लाइक कमेंट शेयर, चैनल को सब्सक्राइब, बेल आइकन को हिट करिएगा, नंबर को नोट कर लीजिए, WhatsApp group, कॉल, मैसेज और कोर्स करिए, और सीखना है सीखिए, और काम करना है तो काम भी कर सकते हैं। Thank you so much, God bless.